दोस्तों, इस वीडियो में हम आज बात कर रहे हैं jeetendra की फिल्मों की एक और अभिनेत्री shabana aazmi जी के बारे में। इससे पहले हम jeetendra के साथ काम करने वाली लगभग सभी अभिनेत्रियों के बारे में वीडियो बना चुके हैं। जानना चाहते हैं jeetendra की फिल्मों में काम करने वाली इन अभिनेत्रियों के बारे में तो लिंक आपको आई बटन और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। दोस्तों, आज 18 सितंबर है। shabana aazmi जी आज अपना इकहत्तरवां जन्मदिन मना रही है। देते हैं शबाना जी को उनके जन्मदिन की बधाई। आइए अब पहले बात करते हैं jeetendra और shabana aazmi जी की फिल्मों के बारे में। बाद में बात करेंगे shabana aazmi जी की और भी सुपरहिट फिल्मों और बॉलीवुड में उनके योगदान पर रोचक तथ्यों के बारे में। बने रहिए हमारे साथ। jeetendra और shabana aazmi जी ने फिल्म एक ही रास्ता, रास्ते प्यार के, स्वर्ग नर्क कामयाब फिल्मों में काम किया। इसके अलावा ओम शांति ओम और jeetendra और रेखा की फिल्म एक ही भूल में भी शबाना जी jeetendra के साथ नजर आई। jeetendra के साथ shabana aazmi की पहली फिल्म 1977 में आई एक ही रास्ता थी। उस वक्त jeetendra की उम्र लगभग 35 वर्ष और शबाना जी की उम्र 27 साल थी। शबाना जी ने jeetendra के साथ उन्नीस सौ चौरासी में आई फिल्म कामयाब में अंतिम बार काम किया। 2007 में आई फिल्म ओम शांति ओम में दोनों गेस्ट अपीयरेंस में दिखाई दिए। आइए बात करते हैं शबाना जी की अन्य फिल्मों के बारे में। शबाना जी ने फिल्म अंकुर से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। फिल्म अंकुर के लिए शबाना जी को बेस्ट अभिनेत्री के नेशनल फिल्म अवार्ड से सम्मानित किया गया था। शबाना जी को कला फिल्मों में उनके अभिनय के लिए विशेष पहचान मिली। Naseerduddin Shah के साथ उन्नीस सौ तिरासी में आई फिल्म मासूम, उन्नीस सौ तिरासी में ही राजेश खन्ना के साथ फिल्म अवतार जैसी व्यावसायिक फिल्मों में शबाना जी ने अपने अभिनय का जलवा बिखेरा। उन्नीस सौ चौरासी में आई फिल्म भावना के लिए shabana aazmi को film fair best actress award से तथा इसी वर्ष रिलीज हुई फिल्म खंडर और पार के लिए national film award for best actress से शबाना जी को नवाजा गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में रिलीज हुई फिल्म गॉड मदर के लिए भी शबाना जी को national award for best actress से नवाजा गया। अंकुर, अवतार, थोड़ी सी बेवफाई, मासूम, मंडी, स्पर्श के लिए शबाना जी को film fair best actress award के लिए नॉमिनेट किया गया। फिल्म नीरजा के लिए शबाना जी को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के फिल्म फेयर अवार्ड से नवाजा गया। shabana aazmi को भारत सरकार की तरफ से पद्मश्री और पद्म भूषण जैसे सम्मान से भी नवाजा जा चुका है। शबाना जी मशहूर कवि कैफी आजमी की बेटी तथा मशहूर फिल्मी लेखक जावेद अख्तर साहब की दूसरी पत्नी है। shabana aazmi के बारे में हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी? शबाना जी की कौन सी फिल्म आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।